नमस्कार, मैं कविता उनियाल, आप देख रहे हैं Media Today TV. वाराणसी की gyanvapi masjid के अंदर कोर्ट ने सर्वे करने की इजाजत दे दी है। कोर्ट का फैसला आने के बाद असदुद्दीन ओवैसी आग बबूला हो उठे। उन्होंने कोर्ट के फैसले को गलत बताया है। साथ ही ओवैसी ने मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड को हिदायत दी है कि वो न्याय के लिए Supreme Court का दरवाजा खटखटाएं।
उस मस्जिद की कमेटी को और पर्सनल लॉ बोर्ड को फौरन Supreme Court जाना चाहिए और Supreme Court के इन छुट्टियों से पहले Supreme Court को जाकर इस वायलेशन को जो कोर्ट के जजमेंट का हो रहा है और पार्लियामेंट के एक्ट का हो रहा है उसको रुकाने की जरूरत है। ये बिल्कुल गलत ऑर्डर है।
एक न्यूज चैनल से बात करते हुए ओवैसी ने बाबरी मस्जिद गिराए जाने का भी जिक्र किया है। उन्होंने कहा है कि मुस्लिम एक मस्जिद खो चुके हैं और अब दूसरी मस्जिद नहीं खो सकते।
हमने बाबरी मस्जिद को खो दिया, अब हम दोबारा मस्जिद को खोना नहीं चाहते।
आपको बता दें, वाराणसी कोर्ट ने gyanvapi masjid के तहखाने में वीडियोग्राफी कराने के आदेश दिए हैं। साथ ही इसकी रिपोर्ट 17 मई तक जमा करने के लिए भी कहा गया है। ओवैसी ने कहा है कि इस सर्वे को तुरंत रुकवा दिया जाना चाहिए। उन्होंने पीएम मोदी को कानून का पाठ पढ़ाते हुए कहा है कि क्या वो 1991 एक्ट नहीं मानेंगे? क्या है पूरा मामला, मैं आपको विस्तार से बताऊंगी। अगर आपको न्यूज अच्छी लगे तो न्यूज को Like करें। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे Media Today TV चैनल को सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन को जरूर प्रेस करें ताकि मेरी न्यूज सबसे पहले आप तक पहुंचे। ओवैसी से पूछा गया कि इस फैसले को वो कैसे देखते हैं, तो उन्होंने इसका विस्तार से जवाब दिया। उन्होंने साफ कहा कि कोर्ट का फैसला गलत है। उन्होंने पार्लियामेंट में बने places of religious worship act के खिलाफ ये निर्णय दिया है। इस फैसले के खिलाफ तुरंत मस्जिद कमेटी और मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड को Supreme Court जाना चाहिए और इस सर्वे को रुकवाने की कोशिश करनी चाहिए। ओवैसी बोले, भारत की संसद में 1991 में एक फैसला लिया गया था जिसमें कहा गया था ये सच रहेगा, बाबरी मस्जिद को छोड़कर 15 अगस्त 1947 के बाद जितने भी धार्मिक स्थल हैं उन्हें उनके नेचर और कैरेक्टर को कतई डिस्टर्ब नहीं किया जाएगा, यानी वो ज्यों के त्यों रहेंगे, इसमें छेड़छाड़ नहीं की जाएगी। इस सच को हमें मानना पड़ेगा।
91 का एक्ट ये कहता है कि 15 अगस्त 1947 को मस्जिद, मंदिर, गिरजाघर जो भी थी होगी, उसका ना नेचर चेंज होगा ना उसका कैरेक्टर चेंज होगा।
मस्जिद में माता श्रृंगार गौरी की पूजा के सवाल पर ओवैसी बोले, जो सच है वो सच है। 1991 के एक्ट में जो कहा गया है उसे सभी को मानना पड़ेगा। Mathura और आगरा का जिक्र करते हुए ओवैसी बोले, वहां पर भी ये बात लागू होती है, इसी एक्ट के आधार पर फैसला आना चाहिए। उन्होंने कहा है कि ये अलग बात है, देश के प्रधानमंत्री कहेंगे कि ये हमारी आस्था का सवाल है। मेरे पास लोकसभा में 300 एमपी हैं और राज्यसभा में मेरी मेजोरिटी है। मैं 1991 एक्ट को ही खत्म कर दूंगा तो अलग बात है। ओवैसी बोले, जब तक ये एक्ट है तब तक gyanvapi masjid थी और रहेगी, इसमें किसी तरह की बहस नहीं होनी चाहिए। वो एक मस्जिद खो चुके हैं और दूसरी मस्जिद नहीं खोना चाहते। बाबरी मस्जिद के संदर्भ में ये भरोसा दिलाया गया था कि उसे कुछ नहीं होगा, लेकिन उसे शहीद कर दिया गया। अब वो किसी की बात में कतई नहीं आएंगे। मुगल आक्रांताओं की पैरवी करने पर ओवैसी ने कहा कि आस्था का सवाल खड़ा कर कर मुसलमानों से उनकी मस्जिद छीनी जा रही है। बाबरी मस्जिद को भी ऐसे ही छीना गया। रात के अंधेरे में वहां पर मूर्तियां रख दी गई। राजीव गांधी ने ताला खुलवा दिया और फिर पूजा शुरू हो गई। उसके बाद मस्जिद को शहीद कर दिया गया।
हमने बाबरी मस्जिद को खो दिया। 48 दिसंबर में चोरों की तरह मूर्तियां रखी गई थी। उसके बाद राजीव गांधी की सरकार ने, जब कंप्यूटर भी नहीं आया था, बगैर मुस्लिम पक्ष को सुने ऑर्डर थमा दिया, ताले खोल दिया आपने। सुप्रीम कोर्ट को आपने वादा किया और आपने डिमोलिश कर दिया उसके वादे के खिलाफ, और कोई किसी को सज़ा नहीं होती। अब हम दोबारा मस्जिद को खोना नहीं चाहते।
ओवैसी बोले, मैं मुगलों का पैरोकार नहीं हूं, मैं संविधान का पैरोकार हूं। और अगर किसी ने आक्रमण किया था तो कहां किया था बताइए। यही झूठ बाबरी मस्जिद के मामले में फैलाया गया, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने इसे नहीं माना। अब मिलेंगे अगली खबर के साथ। आपकी इस खबर पर क्या राय है मुझे कमेंट करके जरूर बताएं। शुक्रिया।